तो यार टाइटल आपने देख लिए स्टार्ट करते हैं आज मैं आपको टॉव फाइव लाक टॉप बताँगा जो कि फोटो आटेंग के लिए पॉफेक्ट डील होने वाले हैं तो यार वीडियो के साथ बने रहना स्केपड मत करना स्टार्ट करते हैं वीडियो लेकिन सबस संब्सक्राइब करते हैं तो गांगा देख लेकिस यह मैंने दो लैप्टॉप को रखा यह दो लाप्टले पूरे मिल जाता है और से यह दोनों लेप्टाप अब आपको आपको अपर देखने को मिल जाते हैं जिसमें आपको 144 रिफ्रेश्य दिखने को मिल जागी 16 GB RAM मिल है कि उसके बाद आपको i7 देखने को मिल जागा जो कि इसके specification बहुत तगड़ है so that's why इसको मैं 90,000 के budget में रखा ठीक है ये specification के साथ आपको 90,000 के budget में ये laptop मिल जागा अभी बात करते हैं सूस्रोग जैपरेस G Fordham की तो 2020 में सबसे ज़्यादा बिकने वाला सबसे ज़्यादा पसंद किये जाने वाला laptop है because इसका design इसके color इसके specification बहुत तगड़े मिल जाते हैं इसकी display की बात करूँ आपको 120 refresh के साथ इसकी display देखने को मिल जाती है dual fan मिल जाते है anti dust cooling मिल जाते हैं उसके बाद आपको lighting system मिल जाता back side में जिसको आप कस्तमाज कर सकते हो जो कि इसकी plus point आ जाते हैं में main specification की बात दोनों की कर लेता है तो सबसे बहले बात करते हैं सूस रॉक्स के main specification की तो यह display की बात उनको 15.6 inch full HD plus display मिल जाती है जो की IPS level display जो की 144 refresh rate के साथ आते हैं तो यह 144 refresh rate सच में matter करता है अगर आप photo editing करते हैं आपके लिए perfect deal होने वाली है प्रसेसर की बात करूं आपको i5 भी मिल जागा आपको i7 भी देखने को मिल जागा जो 90,000 के बज़र में यह laptop मिलेगा उसमें आपको i7 देखने को मिलेगा 10th generation के साथ storage की बात करूं उसमें आपको 16GB RAM मिल जागी 512GB SSD देखने को मिल जागी graphic card की बात उनको 4GB graphic card मिल जागा operating system की बात उनको विडियो ट्रेम ले जाते हैं battery life की बात करूं आपको 7-8 hours का battery life provide कर देता प्राइस की बात करूं 85,000 से लेके आपको 95,000 के budget में i7 16GB RAM एं 4GB graphic card के साथ सूस रॉक्स एक्टिक्स देखने को मिल जाएगा यह में स्पैसिफिकिशे में आपको बता दिया सूस रॉक्स एक्टिक्स के भी अभी बात करता है सूस रॉक्स एप्रस जी 14 की तो यह डिस्प्ले की बात करूं को 14 इंच Full HD प्लस डिस्प्ले मिल जाती जो की IPS anti-glate लेकि बात करूं को यह 120 refresh के साथ देखने को मिलती है पूर शायसर की बात करूं इसमें आपको AMD राजन फाव देखने को मिलेगा ठीक है नब्य हजार से लेके आपको जो एक लाख दस हजार के बड़े में उसमें आपको फाव भी मिल जागा आपको सवन भी देखने को मिल जाएगा जो भी आप लेना जाते हो जतना भी आपका पटेट है उसके अप देख लेना स्टोरेज की बातों को 8GB RAM मिल जाते एक्सपेंडेबल आप कर सुकते हो प्रस आपको 1TB SSD देखने को मिल जाते ग्राफिक कार की बातों को RTX भी मिल जागा GTX भी मिल जागा 4GB देखने की भी देखने को मिल जागा ओ प्रेडिं की बात करूं आपको Windows 10 देखने को मिल जाते है नकीम को 10 hours का ब्रवाइड कर देता प्राइस की बात करूं यह 90,000 से स्टार्ट हो जाता है इसका प्राइज आपको 1,16,000 तक भी देखने को मिल जाता है तो यार मिन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको दोनों ही लैप्टॉप्स के बता दिया भी बात करते हैं इन दोनों में से कौन सा लेना जाएए यार अगर आपका बज़ड कम है असूस रॉक से ट्रिक्स जो आपके लिए पॉफेटील हो सकता है अगर आप पे कर सकते हो वाल लैक तैन थाजन जाए प्लस आपको जो एलेडी लाइटिंग बैक साड में मिल जाते ना उसकी लुकल लैक्क आपकी बहुत आगे लेकर चल जा की बात कर लेते हैं तो अभी बात करते हैं अगर आपका बज़ड वान लाग ट्यान थाउसद से लेके वान लाग फॉरी थाउसन हो जाता है इस प्राइज में मैंने फिर से रखें गाए दो लैप्टॉप एक आता है असूस के और से दूसरा हाता है एच्पी की और से ठीक आप ट्रैक्पड बहुत पसंद करते हैं आपको फॉर्ट डेस्प्लेइ मिल जाती है डिजान कलर वगरा बहुत चाहिए प्लस उसके जो ट्रैक पैड है वो भी बहुत जादा सही है अगर आप टाइपिं में बहुत जादा करते हो तब भी आपके लिए बैस्त दील हो जकत करते हो एक बार आप चाहँड़ कर लें आपको बहुत पसंद आने वाली है अभी बात करते हैं दोनों के में स्पैसिफिकेशन की तो यह एच्पी स्पेक्टर एक्स त्री सिक्स जीरो की बात करूं सबसे पहले डिस्प्लेए की बात हो को फिफ्टीं फॉर के टच्च इस स साथ देखने को मिलती है जिसके साथ आप यूज कर सकोगे तो आपके लिए लो सकता है ठीक है मैंने आपको पहले भी बिता दिया इंटरनेशनल प्रेटर इसको बहुत पसंद करते हैं पर साथ की बात करूं आपको आई सेवन टैंटन जेनरेशन के साथ मिलता है स्टोरेज की बातों को 16GB RAM मिल जाती है प्रस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाते है ग्राफिक आर की बातों को GTX 1660 Ti4GB के साथ मिलता है प्रेटरी की बात करूं आपको थोड़ी हवस का बैंटरी बैकर मिल जाता है प्राइस की बात करूं आपको एक लाख बीस हजार के बज़र में HP स्प स्पेसिफिकेशन के साथ देखने को मिल जाएगी तो यह मिन स्पेसिफिकेशन में आपको बदा दिया HP स्पेकर एक थे सिक्स जीरो के अभी बात करते हैं सूस जैन्बुक दूओ की तो यह डिस्प्ले की बात करूं आपको 14 इंच फुल एस्टी प्लस डिस्प्ले है सेकें डिस्प्ले की बात करूं वह आपको 12.6 इंच की फुल एस्टी प्लस डिस्प्ले मिलेगी जो की आइपस लावल डिस्प्ले जो की टच सक्रीन आपको देखने को मिल जाते है पर सासर की बात करूं आपको i7 देखने को मिलेगा 10th generation के साथ storage की बात हो 16 GB RAM मिल जाते है प्लस आपको 1 TB SSD देखने को मिल जाते है ग्राफिक कार की बातों को नवीडिया जीफो MX250 लेखने को मिलेगा अप्रेंश देखने की बात करूं आपको विंट्व 10 मिल जाते है बैंटरी लाफ की बात की बात करूं आपको एक लाख 25,000 के बजट में यह स्पेसिफिकेशन के साथ असूस Zenbook Duo देखने को मिल जाएगी तो यह में स्पेसिफिकेशन में आपको दोनों ही लैप्टाप्स के बता दिया दोनों लैप्टाप आपको पूरे लूड़िड मिल जाते है अगर आपने फोटो एक्टिंग करनी है अगर आपने आपने ऐस आ क्रेटर काम करना है आपको बहुत ज्यादा तग रहा है दोनों में से कोई भी लेना जाते हो आप ले सकते हो गर बात करते हैं कि मैं कौन सा लेता तो यह मैं सच में बोलू तो यह मैं कंभ्यूज हो जाता विकाज जून से जैन्वक दूए वो भी बहुत अपर है एंड़ अगर मैं बात करूँ एच सच में अपर देखने को बजाते हैं लेकिन ज्यादा तर बंदे जो है वह एच पी स्पेक्टर एक्स त्री सिक्स जीरो की और जाते हैं अपने इंडियन तो खास करके बिकाज यार एच पी हो गया डैल हो गया हमका एक ट्रस्ट बना हुआ है उनको लगता है कि यह जो ब्र गेड़ लाग से लेकिए दो लाग हो जाता है तो भई मैं आपको सीधा बोलना जाता हूं आपके लिए पॉफेक्ट डील हो सकती है एपल मैक्बुक थरडिन जा एपल मैक्बुक प्रो दोनों में से कोई भी आप लेना जाते हो आप ले सकते हो बस आपने इतना दियां जाना ही जाना ही जाना है उसके नीचे आपने नहीं जाना है तो आपके काम आएगा अगर आपने कोई भी हैवी सॉफ्ट यूज करना है वो 16GB आपके लिए बैस दील हो सकती है तो यहार मैन स्पेसिफिकेशिए मैंने आपको बता दी है एपल मैक्बुक प्रो के भी एपल मैक्बुक 13 के भी मैं आपको रिपीट कर देता हूं कि अपने 16GB RAM के अर मेनिमम जाना ही जाना है उसके नीचे आपने नहीं जाना है उसके अपपर अगर आप जाना जाते हो आपके लिए वो बहुत जादा गुट डील हो सकती है तो यहार अभी मैंने आपको इतने laptop बता द मैं आपको कहना जाता हूं कि सभी के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रवाइड की हो है यार अगर आपने चाओर करना है डीपली देखना है सिर्फ देखना चाहते हो जैसे भी करना जातो आप कर सकते हो तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है खतम अगर आपको मेरी वेच लगी यार वीडियो को लाइक करते ना कमेंट करते ना शियर करते ना दोस्तों के भी दोस्तों को बेदेना उनको भी कहते ना कि चैनल को कदे सब्सक्राइब वीडियो को कदे लाइक इन इंस्ता अगर आपको फॉल्व लिंक को गारा है यार आपक ओर्जोगी और्जोगी और्जोगी पिया है तो कर दो जजे जेक्म रहिता है।